अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे custard fruit trifle. ये होममेड केक से बना रही हूँ। सबसे पहले इसके लिए जेली बनाऊंगी। ये मैंने डब्बे इस तरह के कोई से भी ले लें जिसके अंदर जेली डालनी है। ये वन एंड हाफ़ कप पानी लिया है, उसको चूल्हे पे रखा है सॉस पैन में डाल के। जैसे ही वो उबलने लगा है उसके अंदर मैंने जेली का पैकेट डाल दिया है। इसको अच्छी तरह मिक्स करके, ये जेली डाल के पकाना नहीं है, इसको मिक्स करना है, अच्छी तरह मिक्स करके वो निकाल लेने हैं। ये मैं एक बनाना बना रही हूँ और एक स्ट्रॉबेरी। अब इसी तरह ये दूसरा पैकेट भी इसके अंदर डाल के, ये भी वन एंड हाफ़ कप पानी लिया है, इसके अंदर अच्छी तरह मिक्स करना है जैसे ही पानी उबलने लगे, और इसको भी डब्बे में निकाल लेना है। किसी भी वो जो नीचे से वो सही हो इस तरह इक्वल। इसको रूम टेम्परेचर पे ठंडे होने देना है। जैसे ही वो रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी फिर इसको फ्रिज में रख देना है। ये वैसे बाहर भी जम जाती है, लेकिन इसको ठंडा करने के लिए फ्रिज में रखना है। ये मैंने छः कप दूध लिया है, ये वन एंड हाफ़ लीटर दूध है। ये छः टेबल स्पून मैंने वनीला कस्टर्ड लिया और एक कप दूध। ये मैं ज़्यादा बना रही हूँ, दो स्क्वायर डिश में बना रही हूँ। अगर आपने जितना फिर आपने बनाना है आप खुद देख लेना। छः कप में छः टेबल स्पून मैंने कस्टर्ड डाला है। जैसे इसको बाल आएगा इसके अंदर वो मिक्स करूँगी, थोड़ा थोड़ा डाल करके डालना है, चूल्हा आहिस्ता कर लेना है, या चूल्हा बंद कर लें या आहिस्ता करके इस तरह हिलाते हुए इसके अंदर डालते जाना है। ये इसमें बिल्कुल ये छः का बेस्ट रहा है, छः चम्मच। अगर फिर भी आपको अगर लगे पतला तो आप थोड़ा सा इसके अंदर मिक्स करके और भी ऐड कर सकते हैं। आगे मैं आपको दिखाती हूँ थिकनेस कितनी होनी चाहिए इसकी। इसको अच्छी तरह इस तरह हिलाते हुए या चूल्हा बंद करके उसके अंदर डालें या फिर बिल्कुल वो लो चूल्हा आंच कर लें। अब इसको हैंड विक्सर से अच्छी तरह मिक्स करना है। मैं थिकनेस आपको चेक कराती हूँ, आप ये देख सकते हैं। ये इतना थिक होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं थिक करना। अब ये बन चुका है, मैंने चूल्हा बंद कर दिया। अब इसको इस तरह आपने थोड़ी थोड़ी देर के बाद इसको हिलाते हुए इस तरह करना है ताकि वो उसके ऊपर मलाई ना आए। और अगर ये इस तरह जम जाता है तो आपको मैं टिप देती हूँ कि आप इसको जग में डालें, ब्लेंड करें और ये स्मूथ सा इस तरह वो कस्टर्ड बन जाएगा। अगर बहुत ज़्यादा थिक हो तो उस वक्त आप थोड़ा सा दूध करके भी उसके अंदर डाल के ब्लेंड कर सकते हैं। अब ये रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। अब इसके अंदर मैं व्हिपिंग क्रीम ऐड कर रही हूँ एक कप। ये मैंने विप करके फ्रीज़र में रखी हुई थी। और अगर आपने विपिंग नहीं करनी तो आप वो डेयरी क्रीम भी कर सकते हैं, अगर वो भी नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। खाली कस्टर्ड से ये बहुत मज़े का बनता है ट्राइफल। और अगर आपने क्रीम ऐड करनी है तो वो भी कर सकते हैं। अब इसके अंदर अच्छी तरह मिक्स करूँगी।
ये मैं होममेड केक से बना रही हूँ। ये मैं एंड स्क्रीन पे उसका लिंक दे दूँगी। ये बहुत ही मज़े का इस तरह बनता है वो टी केक, और आप इस तरह ट्राइफल में भी बनाएं। अब ये जेली ठंडी हो चुकी है। अब इसको इस तरह निकाल के ये आप देख सकते हैं, ये वन एंड हाफ कप डालने से ये कितनी इस तरह थिक बनती है। या तो आप इसको छुरी से क्यूब्स में काट लें या फिर इस तरह कोई से भी शेप आपने देनी है तो वो उस तरह काट लें। मैं एक कुकी कटर से काट रही हूँ। जो मैंने डेकोरेट करना है वो इस तरह कटिंग कर लूँगी, बाकी मैं छोटे छोटे पीस कर लूँगी जो इसके अंदर लगानी है ट्राइफल के। अब इसके केक में के मैंने स्लाइस काट लिए हैं। इसके अंदर काजू जाएंगे और केक, और इस तरह पहले डिश के अंदर केक के स्लाइस इस तरह फैला के डाल देने हैं। ये इसके अंदर मैं फ्रूट कॉकटेल डाल रही हूँ। अगर आपने फ्रेश फ्रूट से भी बनाना है तो वो भी बन जाएगा। मैं इसके अंदर जो उस फ्रूट के अंदर से सिरप निकला है मैं उससे इसको सोक करूँगी। अगर आपने सिर्फ फ्रेश फ्रूट डालना है तो आप या तो शुगर सिरप बना लें या फिर दूध से आप इस तरह सोक कर सकते हैं। ये जो मैंने फ्रूट के अंदर से निकला है सिरप वो इसके ऊपर लगा रही हूँ ताकि अच्छी तरह वो सॉफ्ट हो जाए। अब इसके ऊपर कस्टर्ड की लेयर लगाऊंगी पतली सी। आप इसके अंदर अपनी मर्ज़ी से फ़्रेश फ्रूट्स जो भी आप इसके अंदर ऐड करना चाहते हैं कर सकते हैं। अगर आप इसके अंदर खाली ये केक और इसके अंदर वो केला डाल रहे हैं और कस्टर्ड, ये इस तरह भी ये बहुत मज़े का बनता है। और अपनी मर्ज़ी से आप जेली डालें, कस्टर्ड डालें, जो भी है इसके अंदर नट्स वगैरह। मैं सिर्फ इसके अंदर काजू ऐड कर रही हूँ। अगर आप बादाम पिस्ता जो भी ऐड करना चाहते हैं कर सकते हैं। सेब भी फ्रेश कर सकते हैं, केला भी। मैं थोड़ा सा केला इसके ऊपर डाल रही हूँ और काजू को मैं इस तरह वो क्रश करके। आप फ्रूट को इस तरह फैला के डाल दें, जितना चाहें आप डालें इस तरीके से। फिर इसके ऊपर एक कस्टर्ड की पतली सी लेयर लगा दूंगी। ये कस्टर्ड इतना होना चाहिए, इतनी थिकनेस, ताकि वो अच्छी तरह वो इस तरह हो जाए स्प्रेड। अब इसको ठंडा करके फिर इसको डेकोरेट करूंगी। थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रखूंगी, उसके बाद इसके ऊपर जेली लगा के आप इसको इस तरह ट्राई करें। आप इफ्तारी में खाएं, ईद दावत पे खाएं, वैसे आप बाद में दावतों में करें, आप ये बहुत ही मज़े का बनता है, आपने ज़रूर ट्राई करना है। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।